गरम ऑयल कर लेना है, उसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है हम लोगों ने और उसको हल्का सा ब्राउन करना है। देन उसके अंदर हम लोगों ने प्याज डाल देने हैं और उसको भी ब्राउन कर लेना है, हल्का सा ब्राउन हो जाए। उसके बाद टमाटर और हरी मिर्च डाल लेनी है। इन तीनों चारों चीज़ों को हम लोगों ने ब्राउन होने तक बना पकाना है। और फिर हम लोगों ने सुर्ख मिर्च, नमक, हल्दी, ये तीनों चीज़ें डाल देनी है और हम लोगों ने मसाला बनाना है, जैसे नॉर्मल हर हंडिया का, हांडी का बनता है मसाला। उसके बाद हम लोग आलू और मटर डाल देने हैं और उसको हम लोगों ने दस मिनट के लिए भूनना है अच्छी तरह चला के। दस मिनट भूनने के बाद जैसे ही पता चलेगा ऑयल छोड़ दिया हंडिया ने, तो उसके अंदर फिर तकरीबन रेडी है हमारी हंडिया। पानी डाल देना पानी ताकि आलू और मटर गल जाए। गलने के लिए हम लोगों ने अब इसको रख देना है, हल्की आंच पे रख देना है। हमारे आलू और मटर तैयार गल गए हैं। अब उसके अंदर एंड पे धनिया डाल देना है और हम लोगों ने इसको दो सेकंड के लिए फिर छोड़ देना है। हमारे आलू मटर रेडी हैं। Thank you.